अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा यूनिट है होमोस्टेसिस एंड एडाप्टेशन। आज हम ये पढ़ेंगे। By the end of this lecture, the students will able to define homeostasis, feedback mechanism, internal environment of the body, discuss factor which affect homeostasis, identify the component of feedback mechanism, discuss the role of feedback mechanism in homeostasis. तो ये जितनी भी ऑब्जेक्टिव ये इंशाल्लाह आज एक एक करके हम कवर करेंगे। लेकिन इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Homeostasis is from two word, homo means same, stasis means to lie. Definition, a state of stable internal environment of the body के ये वो स्टेट है कि उसमें हमारे पास internal environment of the body जो है वो स्टेबल रहता है despite of external changes. The relative consistency of internal environment is try to maintain despite change in external environment. के होमोस्टेसिस ये होते हैं कि हमारे पास इंटरनल इन्वायरमेंट जो है उस वो वो कंसिस्टेंटली सेम रहता है। सेम का मतलब ये है कि हमारे बॉडी टेम्परेचर जो है, अगर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर आप देख लें तो वो सैंतीस पॉइंट समथिंग है, मीन्स सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड हम लेते हैं। तो ये टेम्परेचर चाहे एक्सटर्नल हमारे पास गर्मियाँ हो या सर्दियाँ हो, जिस तरह अभी ये स्नोफॉल वगैरह जब स्टार्ट होते हैं तो स्नोफॉल में भी अगर हमारी बॉडी नॉर्मल है तो वो इंटरनल टेम्परेचर जो है हमारे बॉडी का टेम्परेचर जो है वो 37 पर डिग्री सेंटीग्रेड होगा। और अगर गर्मियाँ हैं कि एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जो एक्सटर्नल टेम्परेचर जो है वो हमारे पास 40 से अबव हो जाता है, लेकिन उसी के दौरान भी जो है हमारा इन बॉडी का जो टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल रहता है। तो इसे कहते हैं होमोस्टेसिस के इंटरनल इन्वायरमेंट कंसिस्टेंट हो despite of external environment. All organs and system of body participate in maintaining homeostasis. और homeostasis means internal stable internal environment बरकरार रखने के लिए हमारे पास जित तमाम आर्गन जो है वो अपना काम सरअंजाम देते हैं, वो अपना अपना काम करते हैं। और इसकी एग्जांपल यहाँ दी गई है कि for instance the lung provide oxygen to replenish it, the kidney maintain constant ion concentrations and GI system provide nutrient. के हमारे पास लंग्स जो है वो ऑक्सीजन की प्रो, प्रोवाइड ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है बॉडी को और कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी से रिमूव करता है। किडनी का क्या काम है? किडनी हमारे पास आयन की कंसंट्रेशन जो है उसको बरकरार रखती है, ये होमोस्टेसिस करती है आयन्स कंसंट्रेशंस की। और जीआईटी जो है वो हमारे पास न्यूट्री न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। तो इन्हीं चीज़ों के लिहाज से, इन्हीं चीज़ों को देखते हुए हमारे पास जितने भी बॉडी आर्गन हैं सब के सब होमोस्टेसिस में काम करते हैं।
Contribution of body system to homeostasis. The eleven body system contribute to homeostasis. हमारे पास इलेवन बॉडी सिस्टम जो है वो Homeostasis में काम करते हैं। हर एक सिस्टम अपने तरीके से Homeostasis जो है वो उसमें हेल्प करता है, उसमें अपना रोल अदा करता है। यहाँ पे पहला जो हमारे पास है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम में हार्ट आता है, ब्लड वेसल्स आते हैं एंड ब्लड आता है। तो ये circulatory system transport material such as nutrient, oxygen, carbon dioxide, waste, electrolyte and hormone from one part of the body to another. कहते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम हमारे पास होमोस्टेसिस प्रो होमोस्टेस Homeostasis बरकरार रखता है, बॉडी में इंटरनल इन्वायरमेंट जो है उसको कंसिस्टेंट रखता है। किस तरह? Through the transport of material such as nutrients, oxygen, CO2, waste, electrolyte and hormone from one part of the body to another. इसकी एग्जांपल अगर आप ले लें तो एक्सरसाइज के दौरान हमारे पास मस्कुलर एक्टिविटी ज़्यादा हो जाती है, तो उसमें ऑक्सीजन की ट्रांसपोर्ट जो है इनटू मसल्स ज़्यादा हो जाता है, तो उसकी वजह से आपका जो है बॉडी जो है वो ऑक्सीजन के लिहाज से Homeostasis रहती है। अगर हमारे पास जब हम ब्रेन वगैरह ज़्यादा यूज़ करते हैं, कोई रीडिंग राइटिंग वगैरह करते हैं, तो उस दौरान हमारा ब्रेन यूज़ ज़्यादा होता है, तब हमारे ब्रेन को ग्लूकोज की ज़रूरत होती है और ये ग्लूकोज हमारे पास ब्लड पहुंचाता है ब्रेन में। तो सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो Homeostasis में इस तरह रोल अदा करता है। Digestive system. The digestive system, mouth, esophagus, stomach, intestine and related organ break down dietary food into small nutrient molecule that can be absorbed into the plasma for distribution to the blood body cell. Digestive system जिसमें हमारे पास माउथ, एसोफेगस, स्टमक, इंटेस्टाइन और अदर आर्गन आते हैं, वो डाइटरी फूड को ब्रेक डाउन करता है छोटे छोटे पार्ट में, स्मॉल न्यूट्रिएंट्स मॉलिक्यूल में उन्हें ब्रेक डाउन करता है और ये स्मॉल मॉलिक्यूल्स जो हैं एनर्जी ये ब्लड प्लाज्मा में एब्जॉर्ब हो के बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में ये डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो इसी के लिहाज, इसी के थ्रू ये हमारे पास बॉडी में Homeostasis मेंटेन रखता है कि जिस जगह पे इसकी नीड ज़्यादा होती है उस जगह इसका फ्लो ज़्यादा होता है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम एक इस तरीके से कि वो न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है different party part of the body को। दूसरा किस तरीके से, it also transfers water and electrolyte from the external environment into the internal environment. और थ्रू डाइजेस्टिव सिस्टम हमारे पास एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से इंटरनल इन्वायरमेंट यानी हमारी बॉडी में वाटर और न्यूट्रिएंट इलेक्ट्रोलाइट्स जाते हैं। किस तरह अगर आप देखें तो हम अगर बनाना खाते हैं तो उसमें हमारे पास पोटाशियम होते हैं जो कि इलेक्ट्रोलाइट है एक। इस तरह कैल्शियम अगर हम माल्टा वगैरह सिट्रस फूड फ्रूट्स वगैरह खाते हैं उसमें हमारे पास कैल्शियम होता है, तो थ्रू डाइजेशन वो कैल्शियम इलेक्ट्रोलाइट वो हमने ले लिए। इस तरह वाटर जो है तो जूस वगैरह हम पीते हैं, ये सब डाइजेस्टिव सिस्टम के ज़रिए हमारे पास बॉडी में एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से हमारे पास जूस, इलेक्ट्रोलाइट, फ्लूइड्स, वाटर, ये चीज़ें इंटरनल इन्वायरमेंट में जाती हैं। It eliminate undigested food residues to the to the external environment in the faeces. और ये हमारे पास अनडाइजेस्टेड फूड्स वगैरह जो हैं वो इंटरनल इन्वायरमेंट से बाहर की तरफ ले जाते हैं, क्योंकि अगर इसकी एग्जांपल ये है कि जब हम कोई मेडिसिन्स वगैरह लेते हैं या इस तरह फूड वगैरह लेते हैं तो वो जब वेस्ट मटेरियल में कन्वर्ट हो जाते हैं तो वो अगर आपके बॉडी में रहते हैं तो आपके बॉडी में एसिडिटी क्रिएट करते हैं, टॉक्सिसिटी क्रिएट करते हैं, आपके बॉडी में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो वो थ्रू डाइजेस्टिव सिस्टम आपके बॉडी से बाहर निकल जाते हैं और इसी के लिहाज से जो है आपका Homeostasis जो है वो बरकरार रहते हैं, आपका इंटरनल इन्वायरमेंट जो है वो कंसिस्टेंट रहता है। रिस्पायरेटरी सिस्टम किस तरह अपना किरदार प्ले करता है Homeostasis में? Respiratory system lungs and major airway gets oxygen from and eliminate carbon dioxide to the external environment. ये ऑक्सीजन लंग्स और और मेजर एयरवे जो है ये एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से ऑक्सीजन लेकर सी ओ टू को एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में छोड़ता है। तो ये किस तरह हमारे पास वो मेंटेन रखता है Homeostasis को कि अगर हमारे पास बॉडी में ऑक्सीजन का ऑक्सीजन कम हो जाए और सी ओ टू ज़्यादा हो जाए, अगर सी ओ टू हमारे बॉडी में ज़्यादा होते हैं तो उसका प्रॉब्लम क्या होगा, वो एसिडिटी क्रिएट करेगा, जो आप तो आपका Homeostasis जो है वो ख़राब होगा। तो रिस्पिरेटरी सिस्टम क्या करते हैं, सी ओ टू को बाहर रह जाता है, आपकी बॉडी की एसिडिटी कम हो जाती है, आप Homeostasis में आ जाते हैं। और इस तरह ऑक्सीजन बाहर से अंदर की तरफ लेता है, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो हमारे पास टिश्यूज़ वगैरह के लिए ज़रूरी है। By adjusting the rate of removal of acid forming forming C O two, the respiratory system is also important in maintaining the proper pH of internal environment. और अगर हमारे पास रिस्पिरेटरी सिस्टम काम न करे, सी ओ टू हमारे पास बॉडी में रहे तो ये एसिडिटी क्रिएट करता है। तो लिहाजा एसिडिटी से बचाने के लिए आपके बॉडी में जो Homeostasis प्रोड्यूस होता है वो थ्रू रिस्पिरेटरी सिस्टम होता है, और यही रिस्पिरेटरी सिस्टम हमारे बॉडी का जो है वो उसका पीएच जो है वो प्रॉपर रखता है। यूरिनरी सिस्टम जिसमें हमारे पास किडनी और एसोसिएटेड प्लम्बिंग, प्लम्बिंग मीन्स इसके साथ यूरिटर्स, यूरिथ्रा, ये सब चीज़ें, तो ये जो है ये ये Homeostasis में किस तरह काम के देते हैं, they remove excess water, salts, acid and other electrolyte from the plasma and eliminate them in the urine along with waste product other than carbon dioxide. तो ये क्या काम करते हैं कि ये हमारे पास excess salt, water, other electrolyte plasma से लेकर उनको एलिमिनेट करता है through urine from the body. और इस तरह और भी वेस्ट मटेरियल जो है हमारे पास यूरिन के ज़रिए पास होते हैं। जिस तरह अगर मेडिसिन की बात करें तो अक्सर मेडिसिन जो हमारे पास हैं वो थ्रू यूरिन पास होते हैं।
ये कैल्शियम वगैरह ये भी थ्रू यूरिन पास होता है। एक्सलेट ये थ्रू किडनी वगैरह इनकी फिल्ट्रेशन होती है और ये पास होते हैं। अदर वेस्ट मटेरियल भी हैं, इस तरह साल्ट हो गए, यूरिक एसिड, ये ये चीज़ें, यूरिया। लेकिन ये हमारे पास सी ओ टू जो है वो थ्रू यूरिनरी सिस्टम, वो भी एक वेस्ट प्रोडक्ट है, वेस्ट मटेरियल है, लेकिन वो through C O urinary system pass नहीं होता। तो ये एक एम सी क्यूज़ भी हैं कि जितने भी हमारे पास वेस्ट मटेरियल है मैक्सिमम जो है वो थ्रू यूरिनरी सिस्टम बॉडी से बाहर निकलते हैं विदाउट सी ओ टू। सी ओ टू हम थ्रू एक्सपायरेशन जो है वो बाहर निकालते हैं रिस्पिरेटरी सिस्टम के ज़रिए। स्केलेटल सिस्टम हमारे पास bones, joints provide support and protection for the soft tissue and organ. और स्केलेटल सिस्टम जो हमारे पास है उसमें बोन्स आते हैं, जॉइंट्स आते हैं, वो क्या काम करते हैं, वो भी हमारे पास जो सॉफ्ट आर्गन है, जिस तरह हार्ट हो गया, लंग्स हो गए, इन लंग्स हो गया, हार्ट हो गए, इस बोन मैरो, ये सब चीज़ें जो हैं इनकी प्रोटेक्शन करता है और इसी के ज़रिए हमारे पास जो है इंटरनल इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करता है और उनको एक कंसिस्टेंट चलाता है। इसी ज़रिए तो इसी ये हमारे पास बॉडी के डिफरेंट आर्गन्स हैं जो कि डिफरेंट आर्गन सिस्टम है जो हमारे पास Homeostasis जो है उसमें मेंटेन रखने में अपना किरदार अदा करते हैं। इस तरह और भी सिस्टम है जो कि आप ख़ुद पढ़ लें। इलेवन सिस्टम जितने भी हैं उसमें हमारे पास सर्कुलेटरी सिस्टम ने पढ़ा, मस्कुलर सिस्टम हमारे पास आता है, उसके पास लिम्फेटिक सिस्टम, लिम्फेटिक सिस्टम भी Homeostasis में काम देता है। लिम्फेटिक सिस्टम किस तरह काम देता है? लिम्फेटिक सिस्टम में हमारे पास जो है नेशनल आर्मी होती है, वाइट ब्लड सेल, ये cell, white blood cell, neutrophil, eosinophil, ये जितने भी इम्यून सेल्स हैं ये सब हमारे पास लिम्फेटिक सिस्टम में होते हैं। तो वो आपके इंटरनल इन्वायरमेंट को इन्फेक्शन से, इन्फ्लेमेशन से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन सब से बचाते हैं और Homeostasis जो है वो प्रोवाइड करते हैं। मस्कुलर सिस्टम भी इस तरह है कि वो मस्कुलर एक्टिविटी के ज़रिए हमारे इंटरनल इन्वायरमेंट को है उसको कंसिस्टेंट रखते हैं। तो ये डिफरेंट जितने भी सिस्टम है ये सब के सब जो हमारे पास है Homeostasis में काम देते हैं। अब इंटरनल इन्वायरमेंट पे आते हैं। The internal environment of the body is tissue fluid and its component which bath the cell. Internal environment में हमारे पास टिश्यू फ्लूइड्स आता है और इसके कंपोनेंट जो हमारे पास सेल्स को डिफरेंट आर्गन के सेल को बात करते हैं। टिश्यू फ्लूइड क्या होते हैं? टिश्यू फ्लूइड हमारे पास जब ब्लड जो है वो थ्रू कैपिलरी सर्कुलेट होता है तो वहाँ पे उससे फ्लूइड सीप आउट कर जाता है और इस फ्लूइड को कहते हैं टिश्यू फ्लूइड। ये टिश्यू फ्लूइड डिफरेंट टिश्यूज़ में होता है और ये हमारे पास टिश्यू सेल्स को जो बात करता है उसको फ्रेश रखता है। The composition of tissue fluid must remain constant if cell are to remain alive and healthy. Tissue fluid का जो कंपोजिशन है वो रिमेन कांस्टेंट होना चाहिए, उसमें चेंजेस नहीं होती। अगर टिश्यू फ्लूइड में हमारे पास किसी भी एक कंटेंट की लेवल जो है वो इंक्रीज होता है तो ये आपके बॉडी का जो इंटरनल इन्वायरमेंट है वो कांस्टेंट नहीं रहता। Tissue fluid is nourished and purified when molecules are exchange across thin capillary wall. ये हमारे पास जो है टिश्यू फ्लूइड जो है ये nourished and purified when molecule are exchange across the, जब कैपिलरी थ्रू कैपिलरी वाल हमारे पास मॉलिक्यूल की एक्सचेंज होती है तो उस उसमें हमारे पास टिश्यू फ्लूइड जो है वो नरिश होता है, टिश्यू फ्लूइड फ्रेश हो जाता है। मीन्स कैपिलरी में जब आपके पास ब्लड की सप्लाई होती है, ब्लड पास होता है तो वो कंसंट्रेशन के बेस पे उससे फ्लूइड जो है वो सीप आउट करता है और टिश्यू फ्लूइड जो है वो बन जाता है। फिर ये फ्लूइड डिफरेंट टिश्यूज़ में डिफरेंट सेल की रिफ्रेशमेंट उसको बात देता है। Tissue fluid remain constant only if the composition of blood remain constant. चूँकि ये ब्लड से सीप आउट करते हैं तो अगर ब्लड का कंपोजिशन जो है वो सेम कांस्टेंट होगा आपके बॉडी में हर जगह पे, तो उससे निकला हुआ टिश्यू फ्लूइड जो है उसका कंसंट्रेशन कंपोजिशन जो है वो भी कांस्टेंट होगा। Homeostasis and feedback mechanism. Feedback mechanism, homeostasis और Feedback mechanism क्या है? Communication within the body is essential for homeostasis. देखो अगर आपके बॉडी ने होमोस्टेसिस करनी है या आप बॉडी में होमोस्टेसिस होती है तो उसमें कम्युनिकेशन इंतहाई इंपॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन किसे कहते हैं? कम्युनिकेशन इसे कहते हैं कि अगर आपके बॉडी में एक सिस्टम जो है वो हाइपर हो रहा है तो दूसरा सिस्टम जो है वो हाइपो होगा। अगर एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ को कम होना होगा, एक चीज़ अगर कम हो रही है तो दूसरी चीज़ को बढ़ना होगा। उन सेल्स में कम्युनिकेशन होगी, मैसेज पास होंगे, उनमें फ्लो होगी आयंस की, मैसेज की, ताकि उनमें कम्युनिकेशन रहे और इंटरनल इन्वायरमेंट जो है वो through program, through systematic way आपके पास आगे जाए। Nervous system and endocrine system basically coordinate and serve this purpose by responding to change in homeostasis through negative and positive feedback mechanism. और कहते हैं कि होमोस्टेसिस बरकरार रखने में हमारे पास nerve system and endocrine system ये दो जो हैं इसकी कोऑर्डिनेशन इंतहाई इम्पोर्टेंट है और इन्हीं की कोऑर्डिनेशन की वजह से जो है उनमें हमारे पास होमोस्टेसिस जो है वो बरकरार रहता है। और ये नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम थ्रू नेगेटिव या पॉजिटिव फीडबैक हमारे पास मेंटेन रखते हैं होमोस्टेसिस को। अब हम आगे पढ़ेंगे कि नर्वस सिस्टम एंडोक्राइन सिस्टम किस तरह मेंटेन रखते हैं हमारे बॉडी में फीडबैक को, में होमोस्टेसिस को। फीडबैक किसे कहते हैं? फीडबैक हमारे पास दो टाइप हैं, एक नेगेटिव फीडबैक है, एक पॉजिटिव फीडबैक है। नेगेटिव फीडबैक इसे कहते हैं कि जब हमारे पास बॉडी में एक चीज़ की कमी आती है तो वो मैसेज चला जाता है ब्रेन को, वहाँ उस पर इंटरप्रिटेशन वगैरह हो जाती है, फिर वो मैसेज हमारे पास इफेक्टर आर्गन में आता है तो इफेक्टर आर्गन उस चेंज के अपोजिट काम कर लेता है, उस चेंज को न्यूट्रलाइज करता है, इसे नेगेटिव फीडबैक कहते हैं। पॉजिटिव फीडबैक, पॉजिटिव फीडबैक इसका अपोजिट है कि जब हमारे पास एक काम हो रहा है, एक चेंज, एक स्टिमुलाई आती है हमारे बॉडी में, तो वो मैसेज जो है वो ब्रेन तक चला जाता है।
ब्रेन में उस पर इंटरप्रिटेशन होती है और फिर ब्रेन उस स्टिमुलाई को और ज़्यादा रिस्पांस देने लग जाते हैं, इसे कहते हैं पॉजिटिव Feedback mechanism. और इन दोनों मैकेनिज्म के बेस पे हमारे पास Homeostasis होती है। Feedback mechanism. Feedback mechanism is a cycle of event in which the status of body condition is monitored and evaluated. Feedback mechanism हमारे पास है, ये इवेंट्स, ये इवेंट्स हैं, इवेंट का एक साइकिल है, सर साइकिल के फॉर्म में, और ये हमारे बॉडी के कंडीशन को मॉनिटर भी करता है और उसको एवालुएट करता है। हमारे बॉडी में जो हो रहा है, अगर कोई चीज़ हाइपर हो रही है, कोई चीज़ बढ़ रही है, तो ये हमारे बॉडी में उस चीज़ को मॉनिटर करेगा, ये उस चीज़ को जो है मॉनिटर करेगा और फिर एवालुएशन करता है कि अब हम इसके अपोजिट हमने क्या करना है, इसको इंक्रीज़ करना है या डिक्रीज़ करना है। The body conditions are variable such as temperature, blood pressure, blood glucose level are being kept monitored in case of any disruption or stimulus. जब भी हमारे पास कोई स्टिमुलस आता है, कोई डिसरप्शन आती है, जिस तरह कोई इन्फेक्शन होता है तो ये इंटरनल डिसरप्शन है, इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन हमारे बॉडी में होती है, या कोई एक्सटर्नल स्टिमुलाई आती है उसमें हमारे पास या तो ब्लड प्रेशर में चेंजेस आती हैं, ब्लड ग्लूकोज लेवल में चेंजेस आती हैं, या टेम्परेचर में चेंज आते हैं। ये सब चीज़ें जो हैं ये थ्रू Feedback mechanism के ज़रिए मॉनिटर होती हैं। मॉनिटर, मॉनिटर हम करते हैं कोई भी स्टिमुलस वगैरह को, और जब वो मॉनिटर हमारे पास वो पता चल जाता है, वो नोट हो जाते हैं, तो फिर उसके बरअक्स या नेगेटिव फीडबैक के ज़रिए उसके अपोजिट रिस्पांस शो होता है, या पॉजिटिव Feedback mechanism के ज़रिए उसी की डायरेक्शन में रिस्पांस शो हो जाता है। तो Feedback mechanism इसे कहते हैं कि जब भी कोई चेंज अप कोई चेंजेस हमारे पास आती हैं बॉडी में, तो उस चेंजेस को नॉर्मल करने के लिए, उसको Homeostasis पे लाने के लिए जो हमारे पास mechanism यूज़ होता है, जो कि साइकिल फॉर्म में होता है, इसे कहते हैं feedback mechanism. Three component of feedback mechanism. Feedback mechanism के हमारे पास तीन कंपोनेंट हैं, एक receptor, control center and effector. Receptor, a type of sensor that monitor the environment and response to change stimuli by sending information to the second component that is control center through afferent pathway. Receptor क्या है? Receptor हमारे पास सेंस ऑर्गन्स, सेंसरी ऑर्गन्स जो कि मॉनिटर करते हैं चेंजेस, इन्वायरमेंट में जितनी भी चेंजेस आती हैं ये उनको मॉनिटर करता है और उन वो जो चेंजेस आगे उसको ट्रांसफ़र करता है कंट्रोल सेंटर में, तो वहाँ पे उसके जो है रिस्पांस शो होता है। रिसेप्टर जब भी कोई स्टिमुलस, कोई चेंजेस रिसीव करे तो उन्हें उसको थ्रू एफेरेंट पाथवे कैरी करता है कंट्रोल सेंटर में।
तो यहाँ पे एक एमसीक्यू है, जितने भी हमारे पास सेंसरी आर्गन से जितने भी मैसेजेस आते हैं, चाहे वो एंजाइम हार्मोन फॉर्म में हो या इलेक्ट्रिकल इम्पल्स नर्वस इम्पल्स में हो, तो अगर वो हमारे पास कंट्रोल सेंटर तक जाते हैं थ्रू एफेरेंट पाथवे जाते हैं। कंट्रोल सेंटर क्या है? The control center like central nervous system determine the change in in or input, analyze and then response accordingly. Control center हमारे पास सेंट्रल होता है जहाँ जिसमें रिसेप्टर से एसएमएस आते हैं कंट्रोल सेंटर में, वहाँ पे उन पे काम होता है, इंटरप्रिटेशन होती है, एवालुएशन होती है, उनकी मॉनिटर किया जाता है, एनालाइजेशन होती है, और फिर कंट्रोल सेंटर जो है उस रिसेप्टर के लिहाज पे जो हमारे पास रिस्पांस शो करता है, और ये रिस्पांस जो है ये इफेक्टर को ये कैरी करता है, रिसेप्टर को ये सेंड कर देते हैं, फिर रिसेप सॉरी ये हमारे पास इफेक्टर को कंट्रोल सेंटर से जो मैसेजेस कोई भी है वो इफेक्टर को सेंड हुआ होता है, फिर इफेक्टर जो है वो हमारे पास जो रिस्पांस शो करता है। An effector is a body structure, muscles, gland that receive output from the control center and produce response or effect that change the variable. What is effector? Effector हमारे पास दो किस्म के हैं, एक ग्लैंड के हैं और एक मसल फॉर्म में है। तो अगर हमारे पास कोई बॉडी में कोई चेंजेस आते हैं, चाहे वो इंटरनल या एक्सटर्नल है, उसको थ्रू रिसेप्टर हमने रिसीव किया, एफेरेंट पाथवे के ज़रिए वो कंट्रोल सेंटर में चला गया, कंट्रोल सेंटर में उस पर इंटरप्रिटेशन, एनालाइजेशन, सेटिंग वगैरह हुई, उसने रिस्पांस शो किया, तो ये रिस्पांस वो सेंड करता है इफेक्टर को, इफेक्टर थ्रू मस्कुलर सिस्टम या ग्लैंडुलर सिस्टम जो है उस रिस्पांस को उस रिस्पांस को वो जो है मीन्स वो जो उसको रिस्पांस शो करता है, मीन्स जो जितने भी स्टिमुलाइज चेंजेस वगैरह थे उसको रिस्पांस शो करता है थ्रू इफेक्टर। मस्कुलर किस तरह, अगर आपको अगर मैं आपको एक मैकेनिज्म बताऊं कि हमने हाथ रख लिया, ए, अगर हमारा हैंड जो है उसमें कोई इंजरी होती है, कोई वुंड वगैरह होता है, या वुंड को छोड़े वो कोई गर्म चीज़ पे जाता है, तो वो डायरेक्ट वो गर्म चीज़ पे जाते हैं, तो हमारे हैंड में जो रिसेप्टर है वो रिसीव करते हैं कि हाँ आपका हैंड जो है वो हार्ड चीज़ से लग गया है, सही है। थ्रू एफरेंट पाथवे वो मैसेज जो है हमारे ब्रेन को चला गया, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को चला गया। ब्रेन ने रिस्पांस शो किया तो रिस्पांस इफेक्टर के ज़रिए वो मस्कुलर आर्गन में आ गया और आपके बाइसेप मसल जो है, आपके हैंड के जो मसल है वो एकदम से स्ट्रेच हो गए, आपका हैंड जो है वो कंट्रैक्ट हो गए, आप आपने हैंड डायरेक्ट से उठा लिया, तो ये मस्कुलर रिस्पांस है। ग्लैंडुलर रिस्पांस किस तरह होता है वो हम आगे पढ़ते हैं। ग्लैंडुलर रिस्पांस आपका जो है माइंड पे क्लियर हो जाएगा। तो ये एक साइकिल है, इसके ज़रिए हमारे पास बॉडी में फीडबैक होते हैं, receptor, control center and effector.
The effector provide the mean for the control center response to the change along the efferent pathway. Effector जो है वो रिस्पांस शो करता है, वो आउटपुट रिस्पांस शो करता है through efferent pathway. Efferent pathway हमारा बॉडी जब भी रिस्पांस शो करेगा थ्रू इफेरेंट पाथवे शो करेगा। रिसेप्शन होती है इफेक्ट एफेरेंट पाथवे के ज़रिए जो ए से स्टार्ट होते हैं, और इफेक्शन या रिस्पांस शो होता है वो थ्रू इफेरेंट पाथवे होते हैं। तो ये आपको ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है, इस यूनिट में ये एमसीक्यूज लाजमी आते हैं कि एफेरेंट पाथवे क्या होता है, इफेरेंट पाथवे क्या होता है। The result of response and feedback to influence the stimulus, either depressing it negative feedback or enhancing it positive. और हमारे पास रिस्पांस जो है वो दो तरह का होता है, या थ्रू पॉजिटिव रिस्पांस वो पॉजिटिव फीडबैक के ज़रिए वो रिस्पांस जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है, या थ्रू नेगेटिव फीडबैक वो रिस्पांस जो है वो कम हो जाता है। Most of the response are negative feedback which maintain homeostasis. और मैक्सिमम रिस्पांस जो है वो थ्रू नेगेटिव होते हैं और नेगेटिव फीडबैक के ज़रिए हमारे पास जो है होमोस्टेसिस जो है वो बरकरार रहता है। For example when your body temperature drop drop sharply, अगर आपके बॉडी का टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज हो गया, your brain control center send nerve impulse to your skeletal muscle. अच्छा, अगर आपके बॉडी का टेम्परेचर जो है वो कम हो गया तो आपके बॉडी में जितने भी थर्मो रिसेप्टर है उन्होंने रिसीव किया कि हाँ आपके बॉडी का टेम्परेचर कम हो गया, वो मैसेज चला गया ब्रेन को, कंट्रोल सेंटर को। कंट्रोल सेंटर ने नर्व इम्पल्स भेज दिए, आउटपुट दे दिए आपके स्केलेटल मसल्स को। तो स्केलेटल मसल क्या रिस्पांस शो करेंगे? As a result you start shivering which generate heat and raises your body temperature. आपके मस्कुलर आर्गन मस्कुलर सिस्टम को लगे तो आप पे शिवरिंग आ जाती है। शिवरिंग के दौरान आपकी बॉडी में हीट प्रोड्यूस होती है और हीट जो है वो आपके बॉडी के टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर देते हैं। तो अगर कोई शख्स जो है उसको जो टेम्परेचर कम हो गया तो कंट्रोल सेंटर जो है हमारे पास ब्रेन, उसमें ये मैसेज चला गया। कंट्रोल सेंटर ने क्या किया, रिस्पांस शो किया थ्रू मस्कुलर सिस्टम और आप पे शिवरिंग आ गई। शिवरिंग के ज़रिए आपका में बॉडी में हीट प्रोड्यूस होती है और उस हीट के ज़रिए आपका टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल हो गया। Negative feedback mechanism, a negative feedback system reverse a change in control condition. Negative feedback mechanism के ज़रिए हमारे पास जो वो चेंज है वो रिवर्स होता है। If for example blood pressure rises due to internal or external stimulus, the baroreceptor pressure sensitive nerve cell located in the wall of certain blood vessel detect the higher pressure.
अगर किसी भी वजह से एक्सटर्नल या इंटरनल इन्वायरमेंट स्टिमुलस की वजह से आपके पास ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो गया तो क्या होगा, बैरोरिसेप्टर आपके पास जो blood blood pressure sensitive nerve cells हैं वो उसमें क्या होते हैं, वो डिटेक्ट करते हैं कि हाँ आपके बॉडी में जो है ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ हो गया, और ये मैसेज चला जाता है आपके नर्व सेल को कि आपके बॉडी का प्रेशर जो है वो ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ हो गया। The baroreceptor send nerve impulse input to the brain which interpret the impulse and response by sending nerve impulse. तो बैरोरिसेप्टर क्या कहते हैं कि बैरोरिसेप्टर इम्पल्स जो इम्पल्स इनपुट हो गया वो ब्रेन में चला गया, ब्रेन कंट्रोल सेंटर है, वहाँ से आपके पास रिस्पांस शो हो गया, रिस्पांस शो और वो नर्वस सिस्टम को वो रिस्पांस चला गया, ये आउटपुट जो है to the heart effector nerve को, तो वो हार्ट की तरफ चला गया, heart rate decrease which causes blood pressure to decrease. तो इफेक्टर क्या है कि नर्व इम्पल्स जो है उन्होंने हार्ट के मसल्स को, हार्ट का जो एक्टिविटी है हार्ट को वो मैसेजेस ट्रांसफ़र कर लिए, हार्ट की जो एक्टिविटी है हार्ट रेट वो डिक्रीज़ हो गई, जिसकी वजह से आपके पास जो बीपी है वो भी डिक्रीज़ हो गई। तो ये थ्रू नेगेटिव मैकेनिज्म के ज़रिए आपके पास जो है ब्लड प्रेशर आपका नॉर्मल हो गया। In this in this this sequence of event quickly return the control condition variable blood pressure is to normal. तो ये मैकेनिज्म के ज़रिए आपका हार्ट रेट जो है वो कम हो गया, उसकी वजह से बीपी कम हो गया, तो आपके पास ब्लड प्रेशर जो है वो अपने नॉर्मल लेवल पे आ गया। This fall in blood pressure negate negate the original stimulus and is therefore termed as negative feedback system और mechanism. तो स्टिमुलस की वजह से आपका बीपी इंक्रीज हुआ था और इफेक्शन की वजह से अब आपके बीपी जो है वो नॉर्मल की तरफ जा रहा है, वो डिक्रीज कर रहा है। तो ये नेगेटिव Feedback mechanism है। मीन नेगेटिव Feedback mechanism आपके बॉडी में जो स्टिमुलस है उसके अपोजिट काम करता है। Control of blood glucose level, blood glucose level जो है वो किस तरह कंट्रोल करते हैं। अब ये हमारे पास एंडोक्राइन सिस्टम Feedback mechanism है थ्रू एंडोक्राइन सिस्टम। और body need a continuous supply of supply of glucose of for cellular metabolism to produce energy in the form of ATP। हमारे बॉडी को एक continuous supply of continuous supply of glucose की ज़रूरत होती है, एनर्जी एटीपी की ज़रूरत होती है जो कि हम ग्लूकोज से लेते हैं। Blood sugar level are normally maintain. हमारे पास जो फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज लेवल है वो 90 टू 110 mg divided पर 100 ml, mean 100 ml में हमारे पास 90 टू 110 mg शुगर होते हैं, लेकिन ये फास्टिंग है। और RBS random blood glucose level जो है वो 110 से लेकर एक सौ एक सौ अस्सी तक है। कौन कहते हैं कि 120 से लेकर 180 तक है।
तुम लेकिन ये छोड़ो, वो हमारे पास फास्टिंग जो है वो 90 टू 110 एम एन जी पर सौ एम एल हमने याद रखना है, इस now normal है। Rising blood glucose level after eating stimulate the pancreatic cell to release insulin which promote the uptake of glucose by cell and conversion of excessive glucose into glycogen in the liver and muscle. तो खाना खाने के बाद जब हमारे पास ग्लूकोज की लेवल ज़्यादा हो जाती है हमारे बॉडी में तो क्या होता है, हमारे पास मैसेज चला जाता है ब्रेन को, ब्रेन और मैसेज देता है और वहाँ पे हमारे पास पेनक्रियाटिक सेल जो है उनको मैसेज चला जाता है और वो इंसुलिन की प्रोडक्शन करता है, वो इंसुलिन रिलीज़ कर देता है। पेनक्रियाज इंसुलिन रिलीज़ करता है तो इंसुलिन जो है वो ग्लूकोज लेवल जो हमारे ब्लड में इंक्रीज़ हो चुका है आफ्टर मील उसको कन्वर्ट करता है ग्लाइकोजन में और वो ग्लाइकोजन हमारे बॉडी में जो है स्टोर हो जाता है और लीवर में स्टोर हो जाता है। तो इसलिए हमारे पास एक्सेस जो ग्लूकोज है वो स्टोर फॉर्म में आ जाता है और ब्लड ग्लूकोज है वो नॉर्मल आ जाता है। Hence the glucose level come to normal. Similar in case of hunger the blood glucose level fall. अगर हम भूखे हैं या कोई फास्टिंग वगैरह है तो वहाँ पे ग्लूकोज का लेवल जो है वो कम हो जाता है। The conversion of stored glycogen to glucose stimulated by glucagon hormone in the liver to raise blood glucose level to ensure the availability of glucose for energy production. तो हमारे पास अगर ग्लूकोज का लेवल कम होता है तो ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कम डिटेक्ट हो जाता है और एक ग्लूकागन हार्मोन है वो भी पेनक्रियास से रिलीज़ होता है, वो हमारे पास स्टोर्ड ग्लाइकोजन जो कि लीवर और मसल में है उसको कन्वर्ट करता है ग्लूकोज में और इसी तरह हमारे पास फिर बॉडी का जो ग्लूकोज लेवल है वो नॉर्मल पे आ जाते हैं और इनको कहते हैं नेगेटिव Feedback mechanism. वो मैकेनिज़्म जो स्टिमुलस के अपोजिट काम करे उसको कहते हैं negative feedback mechanism. Positive feedback mechanism क्या है? A positive feedback mechanism strengthen or reinforce a change in variable of the of a body. अगर बॉडी में हमारे पास कोई चेंजेस वेरिएबल स्टिमुलस वगैरह आता है तो ये उसको इंक्रीज कर देता है, इसको कहते हैं positive feedback mechanism. Positive feedback mechanism operate similarly to negative feedback mechanism but the effect of the stimulus is enhance. Positive feedback mechanism वो हमारे पास नेगेटिव Feedback mechanism की तरह काम करता है, लेकिन फ़र्क उसमें ये है कि नेगेटिव Feedback mechanism जो है वो स्टिमुलस के अपोजिट काम करता था और ये स्टिमुलस के डायरेक्शन में काम करता है कि अगर कोई स्टिमुलस एक चीज़ को इंक्रीज़ करता है तो ये उसको और भी बढ़ा लेता है। ड्यूरिंग, और इसकी एग्जांपल क्या है, during child birth for example the first contraction of labour stimulus push part of fetus into the cervix. कहते हैं कि चाइल्ड बर्थ के दौरान जब हमारे पास बच्चे की पैदाइश होती है तो कंट्रैक्शन लेबर के दौरान अगर कंट्रैक्शन स्टार्ट होते हैं तो वो फीटस को पुश करता है सर्विक्स की तरफ एक स्ट्रेच। तो सर्विक्स में हमारे पास जो रिसेप्टर होते हैं वो रिसीव करते हैं इस पुश को, प्रेशर को, और ये मैसेज चला जाता है हमारे ब्रेन को।
और वहाँ पे क्या होते हैं, वहाँ पे थ्रू पॉजिटिव Feedback mechanism के ज़रिए ये मैसेज आ जाते हैं और सर्विक्स की कंट्रैक्शन और भी ज़्यादा होती है। ये अब हम पढ़ते हैं आगे। Stretch sensitive nerve cell receptor in the cervix and nerve impulses to the brain, कि हमारे पास न रिसेप्टर जो है, नर्व सेल रिसेप्टर जो है वो स्ट्रेच हो जाते हैं सर्विक्स में और ये मैसेज चला जाता है ब्रेन को, कंट्रोल सेंटर को, विच इन टर्न रिलीज, और वो बदले में क्या रिलीज़ करता है, oxytocin hormone output into the blood. वो ऑक्सीटोसिन ब्लड में रिलीज़ कर देता है और ऑक्सीटोसिन जो है वो कंट्रैक्शन को और भी इंक्रीज़ कर देता है। Oxytocin cause muscle in the wall of the uterus to contract even more forcefully. वो मस्कुल मसल्स को है उसको और भी ज़्यादा कंट्रैक्ट करता है। The contraction push the fetus further down the uterus which stretch the cervix even more. तो ये सर्विक्स की स्ट्रेचिंग और भी ज़्यादा हो जाती है और ये एक पुश सा देता है। तो एक पुश जब उसको मिले तो बच्चे की डिलीवरी है वो एक नॉर्म वो नॉर्मली हो जाती है। तो ये positive feedback mechanism as the response of the body moves along the direction of stimulus, और इसे कहते हैं पॉजिटिव Feedback mechanism. मीन्स होना तो ये चाहिए था कि अगर कंट्रैक्शन ज़्यादा है तो बॉडी का रिस्पांस ऐसा था कि वो कंट्रैक्शन कम करता, नहीं, पॉजिटिव Feedback mechanism में हमारे पास कंट्रैक्शन जो है, कंट्रैक्शन वो इन फोर्स होती है, उसी डायरेक्शन में इंक्रीज़ होती है और इसी के ज़रिए फिर हमारे पास जो है Homeostasis मेंटेन रखते हैं। लेकिन एक बात आपको पता होनी चाहिए कि पॉजिटिव Feedback mechanism वो बहुत रेयरली हमारे पास Homeostasis मेंटेन रखते हैं। Homeostasis जब भी हमारे पास होते हैं वो थ्रू नेगेटिव Feedback mechanism के ज़रिए होता है। तो ये आज का हमारा लेक्चर था। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, हमारे वीडियो को शेयर करें। जितने भी स्टूडेंट हैं, कोई भी क्वेश्चन वगैरह हो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.